Hello everyone, welcome to MBBS Diseases_com. So आज इस वीडियो में हम पढ़ेंगे टेस्ट फॉर shoulder instability. पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को लाइक करिएगा अगर आपको पसंद आए तो। तो इसमें चार टेस्ट होते हैं टेस्ट फॉर shoulder instability में। Shoulder की स्टेबिलिटी देखने के लिए चार टेस्ट हैं। तो सबसे पहला टेस्ट है लिफ्ट ऑफ टेस्ट। जैसे कि ये नाम बता रहा है लिफ्ट ऑफ टेस्ट, तो हमें क्या करना होगा, इसमें पेशेंट का हाथ जो होगा वो हमें पीछे पीठ पे ले जाना होगा और उसे लिफ्ट कराना होगा। ओके, तो ये जो टेस्ट होता है ये हमारा किसके लिए होता है, सब स्कैपुलरिस के लिए। सब स्कैपुलरिस मसल क्या कराती है हमारी, इंटरनल रोटेशन कराती है एट the shoulder joint. ठीक है, तो इस इंटरनल रोटेशन को चेक करने के लिए कि तो हम टेस्ट कराते हैं लिफ्ट ऑफ टेस्ट। तो इस लिफ्ट ऑफ टेस्ट में क्या होता है कि जैसे ये एक आदमी है, पीछे से आदमी है, तो इसका जो हाथ होगा वो क्या होगा, यहाँ पे ऐसे पीछे आ रहा होगा। ओके, नहीं Shoulder, तो ये हाथ पीछे आ रहा होगा। अभी लिफ्ट नॉर्मली हम क्या करते हैं, इसे लिफ्ट कर पाते हैं पीछे की तरफ भी, पीठ से छुला के उसे हटा सकते हैं, लेकिन ये आदमी हटा नहीं पाएगा, तो इसका मतलब सब स्कैपुलरिस में कुछ गड़बड़ है। ठीक, तो normally we can lift our hand after the complete internal rotation. तो ये अगर पेशेंट जो होगा लिफ्ट कर, कर नहीं पाता तो ये टेस्ट पॉजिटिव आ जाएगा, मतलब इसमें कुछ गड़बड़ है अगर not lifted. Okay, अब हम आते हैं दूसरे वाले पे जिसका नाम है anterior drawer test. Anterior drawer test, second is anterior drawer test. ठीक, अब इसमें भी जैसे नाम बता रहा है एंटीरियर ड्रॉ टेस्ट, तो इसको एंटीरियर स्टेबिलिटी चेक करने के लिए करते हैं। ठीक है, अब इसको हम एप्रीहेंशन टेस्ट भी बोलते हैं, फलक्रम टेस्ट भी बोलते हैं या क्रैंक टेस्ट भी बोलते हैं। ठीक है, इसमें हमें क्या कराना होता है, इसमें नॉर्मली इसमें हमें कराना होता है कि पेशेंट जो होगा अपना हाथ जो होगा क्या करेगा, अबडक्शन करेगा और एक्सटर्नल रोटेशन करेगा। ठीक है, साथ में फिर एक्सटेंशन करना होगा उसे। ठीक, अभी जो एक्सटेंशन होगा, अब इसकी वजह से क्या होगा, हेड जो होगा वो बाहर निकल जाएगा अगर स्टेबल नहीं है Shoulder. ठीक है, हेड जो होगा वो बाहर आ जाएगा ग्लिनॉइड कैविटी के, तो इसका मतलब instability प्रेजेंट है। अगर हेड गोज आउट तो ये क्या हो गया, इनस्टेबल हो गया Shoulder. ओके, अब आते हैं हम तीसरे टेस्ट पे। तीसरे टेस्ट का नाम क्या है, तीसरे टाइम का टेस्ट का नाम है जर्क टेस्ट। ठीक, अब इस जर्क टेस्ट में क्या होता है, ये पोस्टीरियर स्टेबिलिटी को देखने के लिए करते हैं।
ठीक, पोस्टीरियर स्टेबिलिटी को कैसे चेक करेंगे? इसमें हम पेशेंट का हाथ जो होगा वो कैसे कराएंगे, एक तो अडक्शन कराएंगे प्लस इंटरनल रोटेशन कराएंगे। ठीक, अब हम क्या करेंगे, जो ओलिक्रोनॉन प्रोसेस होता है या कॉर्नी होती है, जो एल्बो होती है, उससे हम एक जर्क देंगे towards the backward force. Okay, तो क्या होगा, अगर वो Shoulder जो होगा, जो हमारा जॉइंट है, उससे अगर uh, जो Shoulder ह्यूमरस है उसका हेड निकल गया ग्लिनॉइड कैविटी से बाहर, तो इसका मतलब वो अनस्टेबल है। ओलिक्रोनॉन प्रोसेस पे हमने क्या करा, एक जर्क दिया। ठीक है, अगर वो बाहर निकल गया, हेड गोज आउट, तो इसका मतलब क्या है, Shoulder जो है इनस्टेबल है। ठीक, अब एक लास्ट टेस्ट बचा है जिसका नाम है सल्कस टेस्ट। ठीक है, तो सल्कस टेस्ट में क्या होता है, सल्कस टेस्ट, ठीक है, इस टेस्ट में क्या होता है, ये इंफीरियर या मल्टी डायरेक्शनल instability को देखने के लिए होता है। इंफीरियर और मल्टी डायरेक्शनल instability. ठीक है, तो ये हमारे चार टेस्ट हो गए। ये इंपॉर्टेंट टेस्ट है, ये Shoulder instability की instability देखने के लिए होते हैं। तो अगली वीडियो हमारी आएगी Shoulder डिसलोकेशन पे। सो चैनल को सब्सक्राइब करें उस वीडियो के लिए, और इस वीडियो को लाइक करें अगर आपको पसंद आई हो तो। तो थैंक यू.